नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel, total physical education दोस्तों, BPA और MP8 की official website पर BPA और MP8 की admission process से संबन्दीत, आगे की process से संबन्दीत cap round से संबन्दीत, पूरा tentative schedule, updated schedule फिर से एक बार याँ पे upload हो चुका है दोस्तों, वो schedule क्या है, first cap round कब declare होने वाला है, second cap round, third cap round और institute level का round यह सभी round कब declare होने वाले से संबन्दीत, पूरी जानकारी आज की वीडियो में आप लोग के सामने प्रस्तोत करने माला हूँ तो वीडियो के साथ बने रही है दोस्तों, वीडियो आपके बहुत ही काम में आने वाला है, आगे की process क्या है, यह पूरी process अभी हम देखने वाले तो चलिए दोस्तों जानकारी की शुरुआत करते हैं, देखें यह updated schedule, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, जो updated schedule है, यह schedule BPA और MP8 यह दोनों courses के लिए है, दोनों courses का यहाँ पर same schedule रहेगा दोस्तों तो इसलिए आपको यहाँ पर confused नहीं होने वाला है, बीपीड और MP8 के लिए दोनों courses के लिए है पर same schedule रहने वाले है, तो यह schedule दोस्तों 2 अगस 2024 पर यहाँ पर CT cell की website पर यहाँ डिस्पले हुआ है दोस्तों, Central admission process, cap tentative scheduled, ठीक है, यह tentative scheduled ले दोस्तों, बीपीड और MP8 के लिए यहाँ पर release हुआ है दोस्तों, अब देखिए tentative schedule ले दोस्तों, इसमें बदला होने की संभा होना है, ठीक है, tentative का मतलब होता है, changes हो सकते हैं, अब देखिए यहाँ तक तो हमारी process complete हो चुकिए, fourth number के point तक हमारा पूरा process complete हो चुका है, अब यहाँ से fifth number के point से अभी हम आगी process करने वाले, तो क्या-क्या process कब रहने वाली, पूरी जानकर यहाँ देखते हैं, अब देखिए, fifth number का point देखिए, college option form filling for round 1 and round 2, अब पहले round के लिए college option form filling की प्रक्रिया, यहाँ पे 5 अगस्ट 2024 से 7 अगस्ट 2024 के बीच में होने वाला है, तो इसके पहले मैंने आपको इसके पहले के वीडियो में भी यह जानकारी दीए, अब यह college option form first round और second round यह दोनों round के लिए आपको fill करना है, इसके पहले यह first round का अलग procedure होता था, second round का अलग होता था, लेकिन इसमें अभी आपको first और second यह दोनों round के लिए option form filling की प्रक्रिया रहेगी, option form fill करने के बाद दोस्तों यहाँ पे publication of final merit list for round 1, पहले round के लिए, पह merit list declare होने के बाद दोस्तों आपको college allot हने वाला है, allocation of round 1, आपको first round के लिए college कब allot हने वाले है, 9 अगस 2024 को, college allot हने के बाद दोस्तों आपको candidates report to allocated college and seek admission for round 1, अब आपको क्या करना है, college allot हने के बाद, पहले round के लिए college allot हने के बाद, आपको 10 अगस 2024 से 13 अगस 2024 के बीच में आपको admission लेना है इसी duration में आपको admission लेना है दोस्तों किसी की तरह का affiliate नहीं करना है इसके बाद admission लेने के बाद जो संबंदित college है वो college admitted candidates की list अपने पोर्टल पे वाव पे display करने वाला है तो वो date रहेगी दोस्तों 14 अगस 2024 इसके बाद candidates Registration for UNregistered CDT qualified candidates for round third and इंस्टिटूशन लेवल राउंड अब देखिए यहां पर क्या बताया है कि जिन लोगोंने पहले राउंड के पहले यह पहला राउंड डिक्लियर होने के पहले तक जिन्होंने अपना रजिस्टेशन नहीं किया था उन सभी कैंडिडिट्स को फिर से एक बार थर्ड और जोबरे और दोस्तों 7 अगось 2023-24 दोस्तों 7 अगस 2022 से 24 अगस 2024 की बीच में इसली डियूरेशन में आपको करना है लॉक्षा रजिस्टेशन अब सेकेंड नों का प्रोस्सी की होना जोस्तों बार के लिए आप सर वागेंड सेट्स का डिस्ञैय्स आक बैकेंड निनागा इस इनका मेरेट लिस्ट डिक्लियर होने वाला है 14 अगस 2024 को यह होने के बाद दोस्तों इन लोगों के लिए यहां पर अलोकेशन राउंड टू यहां पर सेकेंड राउंड अलोकेशन होने वाला है सेकेंड राउंड गालेट राउंड इसके बाद इसके बाद चैंडिडीट को यहांपर सेकेंड राउंड के लिए कॉलेट अलोट हो चुके है उनको तो 19 अगस 2022 से 21 अगस 2022 के बिच में सम्मधित कॉलेज में जाके एड़िशन करना है इसी डॉरेशन में आपको एड़िशन करना है दोस्तु लेट नहीं करना है next is colleges upload the admitted candidate on the portal यी college का काम है college admitted candidate की list यहापे 22 अगस 2022 को upload करेंगे अब यहापे शुरू होते है third cap round third cap round के लिए पहला point है दोस्तो candidate registration for unregistered CDT qualified candidates for round third and institution level round अब यहापे फिर से एक बार यहापे आपको समय मिलने वाला है third और fourth अर्था institution level round के लिए आपको फिर से एक बार registration करने का समय मिलता है वो कब से कब तक रहेगा 7 अगस 2024 से 24 अगस 2024 इस duration इसके बाद display of vacant seats for round third अब third round के लिए कितनी seats vacant है इसका फिर से एक बार information अर्था display किया जाएगा 22 अगस 2024 को next is already filled in candidates edit the cap application form if required अब third round के लिए पहले और दुसरे round के लिए आपनों पहले form फिल करने वाल है आपको लगता है कि नहीं मेरे को फिर से एडिट करना है तो आप एडिट कर सकते हैं कब कर सकते हैं 23 अगस 2024 से 24 अगस 2024 के बीच में और इसी duration में आप college option form fill कर सकते हैं इसी duration में 23 अगस 2024 से 24 अगस 2024 के बीच में आप college के option form fill कर सकते हैं इसके बाद college option form fill करने के बाद आपका documents का जो भी अपने application form फिल करते हैं जो documents अप्लोड किये थे वो documents का e-scrutini यह e-scrutini expert committee के दवारा होगा यह 23 अगस 2024 से 26 अगस 2024 के बीच में होने वाला है थर्ड राउंड का यहां पर alphabetical merit list display होगा दोस्तों सत्ताई सगस 2024 को इसके बाद resolving grievances related to alphabetical merit list अब यहां पर जितने भी candidates को alphabetical merit list पर doubt है या फिर किसी के objections है वो objections ले सकते हैं 27 अगस 2024 से 29 अगस 2024 के बीच में हैं उसके बाद candidate to edit the application form and upload required documents to candidate login if required अब पहले और दुसरे राउंड में जिन candidate का application form reject हुआ था documents upload नो होने के कारण ऐसी सभी candidates को अपना form edit करने का समय और documents required document upload करने का समय यहां पर दिया जाएगा 27 सगस 2024 से 29 सगस 2024 के बीच में इसके बाद third cap round के लिए यहां पर final merit list display होंगी दूस्तों दो सितंबर 2024 को और third cap round का यहां पर college allocation होगा college allot के जाएंगे students को 4 सितंबर 2024 को इसके बाद जितने भी candidates को यहां पर college allot हो चुकी है या allot होने वाले है इसरे round में वे सभी students 5 सितंबर 2024 से 10 सितंबर 2024 के बीच में admission लेने के लिए इन लोगों को जाना है इसके बाद college को admitted candidate का यहां पर list upload करना है 11 सितंबर 2024 को अब बारी आती दोस्तों इंस्टिटूट लेवल राउंड के चोथा राउंड रहेगा दोस्तों इंस्टिटूट लेवल राउंड होता है management की seat होती है या पर जितने भी बच्ची होई seat होती है इसके लिए इसके fill in online options college choices for institute level admission अब जितने भी बच्चेवे candidate है उनको फिर से एक बार college online college option form fill करना है और college choice करने है 12 सितंबर 2024 से 16 सितंबर 2024 के बीच में इसके बाद colleges generate online merit list through cap portal अब जितने भी institute level का यह जो राउंड दोस्तों जितने भी college वहाँ पर हैंगी यह सभी college अपने स्तर पर यह merit list cap portal जे जन्रेट करेंगे इसके बाद colleges upload the merit list on the college notice board अब college के पास वह merit list आने के बाद college सम्मंधित college अपने college की merit list notice board पे लगाएंगे या अपने college के website पर पब्लिश करेंगे ठीक है the generated merit list will be available on cap portal अब merit list जो generate होगी जन्रेटेट मेरिट लिस्ट के पोर्टल पे अर्ताथ सीटी सेल की यह official पोर्टल पे भी upload होने वाली हो कब होने वाली है सितंबर दोजार चुबिस इस duration में आपको वह एडविशन की प्रोसेस कंप्लिट कर दी है सबसे important point यह दोस्तों कट-off date of admission no admission after the cut-off date यह जो cut-off date दी गई है दोस्तों admission के लिए यही cut-off date के पहले आपको admission लेना है इसके बाद किसी प्रकार का एडविशन का प्रोसेस नहीं होने वाला है वह समय रहेगा 21 सितंबर 2024 पर इस प्रकार से यह चारो round इस schedule के अनुसार होने की संभा होना है लेकिन यह tentative schedule है तो इसमें changes होने की संभा होना है पूरी है इसलिए updated schedule आने की बाद फिर से में आप लोग को यहाप एक बार update देने वाला हो लेकिन अगर किसी प्रकार का अगर changes नहीं होता है तो इस schedule के अनुसार आपका BPA और MP8 का यहापे सारे की सारे round यहापे complete होने वा तब तक के लिए जए